इस वीडियो में अपन पढ़ रहे होंगे अलाउद्दीन खिलजी की उपलब्धियाँ। तो पहले अपन थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं, इसके बाद में इसकी उपलब्धियों या फिर नीतियों को अपन दो हिस्सों में पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे उत्तरी भारत के लिए और एक पढ़ेंगे दक्षिणी भारत के लिए। तो इस वीडियो में अपन उत्तरी भारत के लिए डिस्कस कर रहे होंगे। बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन की, तो इसका जन्म बारह सौ छियासठ सड़सठ में हुआ था। ये जो जला जलालुद्दीन है, उसका भाई शहाबुद्दीन उसका बेटा हुआ करता था। ये जलालुद्दीन की दो बेटियाँ थी और उन दोनों बेटियों का विवाह दो भतीजों से, अलाउद्दीन से और अलमास बेग से उनका विवाह कर दिया गया। बचपन में इसकी शिक्षा का प्रबंधन कुछ ठीक नहीं था, लेकिन फिर भी ये शस्त्र विद्या में और घुड़सवारी के अंदर निपुण था। खिलजी क्रांति हुई थी जिसमें मलिक छजू के विरुद्ध इन्होंने वो किया था और उसका दमन किया था। फिर इनको कड़ा और मणिपुर की सूबेदारी मिल गई थी। बारह सौ छियानवे के अंदर अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी पर आक्रमण किया बिना सुल्तान की अनुमति के या फिर बिना सुल्तान को बताए। जब तक सुल्तान कड़ा पहुँचा तो अलाउद्दीन ने उसका भी वध कर दिया और खुद को दिल्ली का सुल्तान घोषित कर दिया। अब जो अलाउद्दीन के समर्थक थे और विश्वास पात्र थे, उसको उन्होंने कई उपाधियों से सम्मानित किया। बात करते हैं इसके विजय अभियान या साम्राज्य विस्तार या फिर उपलब्धियों की, तो ये महत्वाकांक्षी राजा था। ये सिकंदर द्वितीय बनना चाहता था, यानी संपूर्ण विश्व को जीतना चाहता था। और इसका एक और वो था कि वो नया धर्म बनाना चाहता है, लेकिन दिल्ली का एक कोतवाल है अला उल मुल्क, उसके परामर्श पर उसने ये चीज़, ये रट तो छोड़ दी कि नया धर्म वाली, लेकिन वो सिकंदर द्वितीय बनना चाहता था, यानी पूरे विश्व पर को जीतना चाहता था। तो उसके लिए उसने एक और परामर्श माना कि पहले वो भारत को जीतेगा, इसलिए उसने हिंदू राजाओं पर आक्रमण करना स्टार्ट किया बिना किसी बहाने के। विजय अभियान उत्तरी भारत के लिए और दक्षिणी भारत के लिए दो हिस्सों में पढ़ेंगे। इस वाले में सिर्फ उत्तरी भारत के लिए डिस्कस कर रहे होंगे। उत्तरी भारत की बात करें तो इसने गुजरात, रणथंभौर, चित्तौड़, मालवा, सिवाना, जालोर इन जगहों पर आक्रमण किया। और दक्षिण के लिए बात करें तो देवगिरी, होयसाल, वारंगल और पांड्या इन जिलों पर आक्रमण किया। उत्तरी भारत की विजय। बात करते हैं गुजरात की। गुजरात का शासक था कर्णदेव बघेला और राजधानी थी अंटिल कड़ा, जिस टाइम अलाउद्दीन ने आक्रमण किया। बारह सौ निन्यानवे की बात है, अलाउद्दीन ने दो सेना नायकों को उलुग खां और नुसरत खां को भेजा। कर्णदेव और इनके बीच में युद्ध हुआ। युद्ध के अंदर जो ये केडी कर्णदेव बघेला है, ये अपनी पुत्री देव को लेकर, देवल देवी नाम था उसका, देवगिरी चला गया रामचरण रामचंद्र देव की शरण के अंदर। इसकी जो पत्नी थी कमला देवी, उसको वो सैनिकों ने मतलब ले लिया और गुजरात में इनको एक खूबसूरत दास मिला था, जिसके साथ इसकी पत्नी को दिल्ली भेज दिया और आगे जाकर इसकी पत्नी का फिर विवाह निकाह अलाउद्दीन के साथ कर दिया गया। ये दास वही है खूबसूरत दास, जो दास काफूर है, ये आगे जाके मलिक काफूर के नाम से विख्यात हुआ था। और ये मलिक काफूर वही है जो अलाउद्दीन को दक्षिणी भारत जीतने में बहुत मदद करेगा। जब सेना वापस लौट रही थी तो से जो लूट माल प्राप्त हुआ था उसको लेकर विद्रोह हो गया था नए सैनिकों में और शाही सैनिकों में, नए मुसलमान सैनिक थे उनमें और शाही सैनिकों में। तो इन लोगों ने क्या किया कि उनका विरोध किया, यानी जो शाही सेना थी उन्होंने उसका विरोध किया और दमन भी कर दिया। और जो और भी विद्रोह कर रहे थे दिल्ली के अंदर, उनके स्त्रियों के साथ बलात्कार किया। तो ये जो ये पक्षपातपूर्ण कार्य था, ये निंदापूर्ण जो कार्य था, इसकी निंदा की है इस बरनी ने। नेक्स्ट आता है रणथंभौर पर। तो जब अलाउद्दीन ने रणथंभौर पर आक्रमण किया तो शासक था हमीर देव। सेम वही लोग गए, उलूग खां और नुसरत खां। इनके बीच में जब युद्ध हुआ तो नुसरत खां मारा गया और जो शाही सेना थी वो वापस लौट गई। वापस लौट गई तो अलाउद्दीन अब खुद दिल्ली के लिए, दिल्ली से निकला था। लगभग एक साल तक घेराबंदी की थी और फिर उसने बोला ऐसे काम नहीं बन रहा है तो छल से क्या किया, सोचा छल से अब इस पर आ, क्या बोलते हैं, आक्रमण करना पड़ेगा और छल से जीतना पड़ेगा इस किले को। तो उसने हमीर देव का प्रधानमंत्री था रणमल, उसको तोड़ा उन लोगों से, यानी उसको धन वगैरह देकर अपनी साइड में किया और पता किया वहाँ के बारे के अंदर, किले के अंदर जाने का रास्ता पता कर लिया। हमीर देव लड़ता हुआ वीरगति को प्राप्त हुआ। वहाँ की स्त्रियों ने जौहर रचाया और यहाँ पर किले पर अधिकार हो गया अलाउद्दीन का और बाद में रणमल के वध का आदेश दे दिया, क्योंकि जो बंदा अपने राजा का नहीं हुआ वो इनका क्या होगा। नेक्स्ट आता है चित्तौड़ पर आक्रमण। जब चित्तौड़ पर आक्रमण किया तो गुहिलोत वंशों का शासन था और राजा रतन सिंह राज कर रहे थे। 1303 में अलाउद्दीन ने आक्रमण करने के लिए प्रस्थान किया। लगभग आठ माह तक घेरा चला था और घेरा चलने के बाद में जो सैनिक लोग थे वो बाहर आए और इनसे युद्ध किया। रानी पद्मिनी ने हजारों रानियों के साथ जौहर रचाया था। चित्तौड़ के ऊपर इसका अधिकार हो गया अलाउद्दीन का। कत्लेआम का आदेश दे दिया। लगभग तीस हजार राजपूत सैनिक मारे गए थे। अब जब चित्तौड़ पर आक्रमण हो गया तो इसका नाम बदलकर खिजरबाद रख दिया गया और सुल्तान ने अपने पुत्र खिजर खां को यहाँ का सूबेदार नियुक्त कर दिया। रतन सिंह तो मारा गया, लेकिन इसका जो वंशज था हमीर देव, इसने खिजर खां को इतना परेशान किया कि जो अलाउद्दीन था उसने इसको वापस दिल्ली बना बुला लिया और यहाँ पर राव मालदेव को यहाँ का शासक बना दिया। पद्मिनी का जो जिक्र है वो 1540 में कर्ण मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मिनी को मेन रीज़न बताया कि यहाँ पर आक्रमण इसकी वजह से हुआ और पद्मावत में ये चीज़ डिस्कस की, की गई है। इसमें लिखा गया है कि पद्मिनी जो है लंका के राजा गोवर्धन की बेटी थी और हीरामन नामक तोते से इनको रतन सिंह को पता चलता है, वो उधर जाते हैं, उनसे विवाह होता है। मतलब इनकी सुंदरता इतनी विख्यात थी कि अलाउद्दीन ने इनकी सुंदरता देखने के लिए राजा से रिक्वेस्ट की थी कि दर्पण में आप दिखा दो, तो ऐसा करके दिखाया था। और जब राजा उनको, उसको अलाउद्दीन को वापस छोड़ने जा रहा था तो अलाउद्दीन ने क्या किया, धोखे से उसको बंदी बना लिया और दिल्ली भेज दिया। किसको? रतन सिंह को, अलाउद्दीन ने। और यहाँ पे चित, यहाँ पे चित्तौड़ के अंदर ऐसा संदेशा भिजवाया कि पद्मिनी अगर उनको दे देंगे तो वो राजा को छोड़ देंगे। तो गोरा और बादल हुआ करते थे यहाँ पर, जो स्त्रियों का वेश धारण करके वहाँ पे दिल्ली गए और रतन सिंह को छुड़ा लाए। जो गोरा था वो युद्ध के अंदर मारा गया था और अपने साथियों के साथ मतलब मारा गया और इस युद्ध में रतन सिंह मारा गया। उधर बादल की मृत्यु के बाद चित्तौड़ में सुल्तान का अधिकार हो गया और पद्मिनी ने इन रानियों के साथ जौहर रचाया था। ऐसा सीन इसमें डिस्कस किया गया है। नेक्स्ट आता है मालवा पर अधिकार। तो 1305 में अलाउल मुल्क को भेजा गया था मालवा पर अधिकार करने के लिए। यहाँ पर मलहक देव शासन कर रहा था और इसका एक सेनापति था हरचंद कोका, जो एक कुशल और निपुण सेनापति था। तो जब युद्ध हो रहा था तो एक युद्ध में हरचंद कोका मारा गया। इसके मरने पर मांडू और सुल्तान मांडू पर सुल्तान का अधिकार हो गया था। अब शाही सेना ने धीरे धीरे करके उज्जैन पर नग, उज्जैन नगरी पर और चंदेरी पर इन पर आक्रमण किया और उनको जीत के संपूर्ण मालवा पर शाही सेना का अधिकार हो गया। अगला है सिवाना और जालोर पर अधिकार। तो उत्तर भारत के अंदर अब सिर्फ सिवाना और जालोर ही स्वतंत्र राज्य बचे थे। 1308 के अंदर सिवाना पर आक्रमण किया, वहाँ पे शासक था शीतल देव, जिसको परास्त कर दिया गया और सिवाना पर शाही सेना का अधिकार हो गया। 1311 के अंदर जालोर में आक्रमण किया गया। जालोर का शासक कान्हड़ देव था। इनके बीच में भयंकर युद्ध हुआ और ये वीरगति को प्राप्त हुआ। लगभग सभी सदस्य मारे गए थे। कान्हड़ देव का एक संबंधी बच गया था मालदेव, जो सुल, जिसने सुल्तान ने इस पर कृपा की और इसको चित्तौड़ का शासक बना दिया। मालवा, गुजरात, चित्तौड़ इन राज्यों पर जब अधिकार हो गया तो लगभग संपूर्ण नॉर्थ भारत पर यानी उत्तरी भारत के ऊपर सुल्तान का शासक हो गया। अगले वीडियो में डिस्कस कर रहे होंगे कि दक्षिण भारत के लिए उसकी क्या नीतियाँ थी। तो उत्तर भारत के अंदर उसने किन किन को जीता? गुजरात को, रणथंभौर को, चित्तौड़ को, मालवा को, सिवाना को और जालोर को।